स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev में दोस्तों। तो CBSE एग्ज़ाम्स जो हैं एक july से पंद्रह july तक होने वाले हैं, आपको पता है। तो दोस्तों उसमें कई सारे जो है रेड जोन में भी एग्ज़ाम्स होने हैं, ग्रीन जोन में भी होने हैं और ऑरेंज जोन में भी होने हैं। लेकिन दोस्तों एक नया जोन जो अभी इस फोर्थ लॉकडाउन में बनाया गया वो है कंटेनमेंट जोन। That means कि वहाँ जो ज़्यादा Corona पॉजिटिव आ चुके हैं, एक तो पूरा ज़िला जो होता है जहाँ पर पिछले चौदह दिन में इतने इतने पच्चीस, अगर I think मैं गलत नहीं हूँ, तो Corona पॉजिटिव आते हैं तो उसको बोलते हैं रेड जोन। लेकिन ऐसा जोन जिसमें अभी आ ही रहे हैं, कल ही आया है, तो उसको बोलते हैं कंटेनमेंट जोन। तो कंटेनमेंट जोन में कोई भी जो है Exam Centre नहीं होने वाला है दोस्तों। तो ये CBSE ने बहुत बढ़िया किया है, क्योंकि वहाँ अगर कोई Exam Centre होगा तो कोई बच्चे वहाँ एग्ज़ाम देने जाएंगे तो बेचारे ऐसे ही Corona के फेर में फंस जाएंगे। तो इससे बढ़िया कि वहाँ एग्ज़ाम जो है कराओ ही मत, कंटेनमेंट जोन में कोई एग्ज़ाम का केंद्र नहीं होने वाला दोस्तों। देखते हैं क्या न्यूज़ है। गृह मंत्रालय ने CBSE की बची हुई परीक्षाओं के आयोजन को लेकर बुधवार को गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके अनुसार परीक्षा केंद्रों पर सैनिटाइजर और थर्मल जांच तो होगी, तो खैर वो तो उसमें लिखा भी हुआ था, मैंने CBSE का जो टाइम टेबल मैं लेके आया था आपके सामने तो उसमें आपने देखा ही था। के साथ ही स्कूल स्टाफ और छात्रों को मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। इसी तरह कंटेनमेंट जोन में परीक्षा नहीं होगी, तो जो कंटेनमेंट जोन होते हैं वहाँ एग्ज़ाम नहीं होगा। वहीं छात्रों को परीक्षा केंद्रों तक पहुंचाने के लिए स्पेशल बसों का संचालन कराया जा सकता है। तो स्पेशल बसें होंगी जिसमें भी जो है सैनिटाइज़र वगैरह पूरा सैनिटाइज़ किया होगा, छिड़काव किया हुआ होगा, तो वो बसें भी जो है काफ़ी साफ़ सुथरी होने वाली हैं। तो ये भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अलग अलग व्हीकल से जाएंगे तो कोई कहीं बैठे कोई कहीं बैठेगा, और बच्चे बैठेंगे कहाँ, क्योंकि कई सारे रेड जोन होते हैं वहाँ रिक्शा वगैरह भी बंद होते हैं, बसें बंद होती हैं, तो इनके लिए स्पेशल बसें चलेंगी। गृह मंत्री अमित शाह ने बुधवार को ट्वीट करके कहा कि विद्यार्थियों के हितों के लिए लॉकडाउन के नियमों में कुछ छूट देने का फैसला किया गया है। तो बस यही छूट है कि उनका एग्ज़ाम करवा देंगे और प्लस कंटेनमेंट जोन में कोई Exam Centre नहीं होगा, जो कि मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा कदम है सरकार का दोस्तों। और इसी के साथ जो है ये वीडियो हो चुका है दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि बच्चों के मन में से खौफ मिट जाए कि यार कहीं Corona पीड़ित हो और हमें वहीं एग्ज़ाम देने के लिए नहीं भेज देंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप निश्चिंत होकर एग्ज़ाम देने जाइए और फिलहाल अपनी कीजिए तैयारी। Thank you very much for watching. धन्यवाद, नमस्कार।